ओके लास्ट क्लास में हमने यहाँ तक कवर किया था कि लिस्ट ऑफ एस्केप कैरेक्टर्स हमने जो है वो पढ़े थे कि क्या होते हैं। देखो जनरली क्या होता है कि जब आप प्रिंट स्टेटमेंट लिखते हो, मैंने आपको लास्ट टाइम भी एग्जांपल बताया था कि प्रिंट स्टेटमेंट में आप प्रिंट के ब्रैकेट्स में डबल कोट्स के अंदर जो भी लिखोगे वो as it is output screen पे प्रिंट हो जाएगा। लेकिन ये कुछ ऐसे एस्केप कैरेक्टर्स हैं जो आप प्रिंट प्रिंट वाले जो स्टेटमेंट है उसके अंदर यूज़ करोगे तो इनका ये एज इट इज़ प्रिंट नहीं होंगे, इनका जो मीनिंग साथ में लिखा हुआ है वो काम करेंगे ये, ठीक है। मतलब अगर आप जैसे अगर मैं पहले की बात करूँ तो आपको दिख रहा है डबल बैक बैक स्लैश, तो आप इसको दो बार जब टाइप करोगे बैक स्लैश को तब आपको आउटपुट स्क्रीन पे एक बैक स्लैश आएगा। उसका रीज़न ये है कि जो सिंगल बैक स्लैश होता है वो हमारा एस्केप कैरेक्टर होता है, ठीक है। तो अगर आपको आउटपुट पे कोई बैक स्लैश प्रिंट करना है तो आप सिंगल बैक स्लैश से प्रिंट नहीं कर पाओगे, आपको डबल लगाना पड़ेगा। तो डबल लगाओगे तब वो एक बार प्रिंट करेगा बैक स्लैश, ठीक है। ये मैं आपको अभी दिखाऊंगा करके कि ये कैसे वर्क करते हैं। अगर आपको सिंगल कोट्स जो हैं वो करने हैं अगर आपको, तो आप ये स्लैश और फिर कोट्स पास कर दोगे, ठीक है। तो ये कोट्स के लिए यूज़ होते हैं। देखो क्या होता है कि आपने लास्ट टाइम भी एग्जांपल देखा था कि प्रिंट के अंदर मैं डबल कोट्स के अंदर जो भी टाइप करता हूँ वो प्रिंट हो जाता है, लेकिन आपने एक चीज़ देखी होगी कि डबल कोट्स प्रिंट नहीं होते हैं साथ में, ठीक है, क्योंकि ये फॉर्मेट है प्रिंट स्टेटमेंट का, क्योंकि वो डबल कोट्स प्रिंट नहीं करती हैं। लेकिन अगर आपको आउटपुट में डबल कोट्स या सिंगल कोट्स चाहिए तो उसके लिए आपको बैकस्लैश पहले लगाना पड़ेगा उससे, ठीक है। ऐसे ही स्लैश ए जो होता है वो बेल के लिए होता है, ठीक है। मतलब ये जब रन होगा तो एक बेल बजेगी आपके कंप्यूटर में। स्लैश बी जो होता है वो बैक स्पेस के लिए होता है, ठीक है। जैसे आपके कीबोर्ड में बैक स्पेस का बटन होता है, जो वो काम करता है वही ये स्लैश बी काम करेगा। स्लैश एन होता है न्यू लाइन के लिए, मतलब प्रिंट एक सिंगल प्रिंट कमांड के अंदर मान लो मैंने पहले कुछ टेक्स्ट टाइप किया हुआ है, फिर स्लैश एन लगा दिया, फिर दूसरा टेक्स्ट टाइप किया हुआ है, तो स्लैश एन क्या करेगा, स्लैश एन के बाद जितना भी टेक्स्ट होगा वो अगली लाइन में प्रिंट होगा, ठीक है। मैं आपको ये चीज़ एक बार दिखा देता हूँ रन करके, ठीक है। तो जैसे मैं अगर पहले की बात करूँ, जैसे मैं अगर प्रिंट स्टेटमेंट लिखता हूँ, हम ऐसे प्रिंट करते हैं ना डबल कोट्स के अंदर, जैसे मैंने अगर हेलो टाइप किया तो हेलो प्रिंट हो गया, ठीक है। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, जैसे मैं आपको बोल रहा था कि अगर आप, आपको जैसे बैक स्लैश टाइप करना है, जैसे मैंने ये किया तो देखो ये एरर आ गया। आपको दिख रहा होगा कि इसके अंदर मैंने देखो जब डबल कोट्स में हेलो प्रिंट किया तो हेलो आ गया, लेकिन जब मैंने डबल कोट्स में बैक स्लैश प्रिंट कराना चाहा तो उसमें एरर आ गया, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि सिंगल बैक स्लैश का मतलब जो होता है वो होता है एस्केप करेक्टर, ठीक है। मतलब इसका मीनिंग कुछ और होता है। जब मैं एक सिंगल बैक स्लैश के बाद ए लिख देता हूँ तो उसका मतलब होता है आस्काई बेल, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है अभी। सिंगल स्लैश के बाद बी लिख देता हूँ तो वो बैक स्पेस का काम करेगा। सिंगल स्लैश के बाद एन लिख देता हूँ तो वो न्यू लाइन का काम करेगा। तो इसीलिए सिंगल स्लैश कभी भी मेरा रन नहीं होता है। तो अगर मुझे आउटपुट में स्लैश प्रिंट करना है तो मैं डबल स्लैश जो है वो टाइप करके एंटर मारूंगा, तब मेरा सिंगल स्लैश जो है वो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अगर मुझे कोट्स पास प्रिंट करने हैं तो मैंने जैसे बताया था आपको कि पहले बैक स्लैश लगाओगे फिर आप कोट्स लगाओगे, तो देखो आपके यहाँ पे कोट्स आ गए हैं, ठीक है। सेम अगर मैं यहाँ पे आपको अगर स्लैश बी का दिखाऊं, ये स्लैश बी ये बेल के लिए होता है, आस्काई बेल। अगर आपके कंप्यूटर से आपका स्पीकर अच्छे से कनेक्ट होगा तो ये यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, आपको मतलब बेल सुनाई देगी, राइट। इसके अलावा मैं अगर स्लैश एन आपको दिखाता हूँ, ये होता है न्यू लाइन के लिए, मतलब मैं इसके जैसे ये लिखता हूँ हेलो और फिर स्लैश एन लगाया है और फिर लिखा है वर्ल्ड, ठीक है। पहले लिखा है हेलो, फिर लगाया है स्लैश एन, फिर लिखा है वर्ल्ड। तो स्लैश एन का मतलब होता है नेक्स्ट लाइन। तो मैं इसको रन करूंगा तो हेलो फर्स्ट लाइन में आएगा, वर्ल्ड नेक्स्ट लाइन में आएगा, ठीक है। तो ये होता है नेक्स्ट लाइन के लिए, तो इनको बोलते हैं हम एस्केप कैरेक्टर्स। ऐसे ही राइट साइड में जो है मेरे ये स्लैश आर, जैसे मैं अगर आपको दिखाऊं स्लैश आर हाई लिख दिया मैंने, ये होता है हमारा कैरिएज रिटर्न के लिए। कैरिएज रिटर्न क्या होता है कि जब हम एंटर मारते हैं किसी भी, जैसे इसका मीनिंग मैं आपको बताऊंगा, मुझे शायद थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है कैरिएज रिटर्न को लेके कि इसका एक्चुअल काम क्या होता है। मैं एक बार नेक्स्ट क्लास में इसको दोबारा कर दूंगा डिस्कस, राइट। स्लैश टी जो होता है ये हॉरिजॉन्टल टैब के लिए होता है। जैसे अगर मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ स्लैश टी और हाई लिख देता हूँ। अब आप देखोगे इसको रन करूँगा मैं तो हेलो और हाई के बीच में काफ़ी स्पेस आ जाएगा। देखो, है ना, ये एक सिंगल स्पेस नहीं है, ये काफ़ी स्पेस है, इसको टैब बोलते हैं। इसके अलावा आपको जो भी नीचे दिख रहे हैं slash U slash capital U slash small V slash O ये होते हैं मेरे हेक्साडेसिमल या ऑक्टल वैल्यूज़ को प्रिंट करने के लिए, ठीक है। अब ये होती क्या है हेक्साडेसिमल वैल्यूज़, ऑक्टल वैल्यूज़, ये आपने फ़र्स्ट यूनिट में पढ़ा होगा कि हमारे नंबर को रिप्रेजेंट करने के अलग अलग तरीके होते हैं। तो हमने पढ़ा था ऑक्टल, हेक्साडेसिमल, डेसिमल, बाइनरी, ये सब हमने पढ़े थे फ़र्स्ट यूनिट में, ठीक है। तो उन्हीं आपको अगर कोई नंबर हेक्साडेसिमल में रिप्रेजेंट करना है तो मैं उसके लिए स्लैश यू और उसके बाद ये एक्स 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 जो है ये नंबर होगा, ठीक है। अगर आप कोई भी नंबर हेक्साडेसिमल में चाहते हो, जैसे मैं अगर इसको दिखाऊं आपको प्रिंट करके, मैंने लिखा स्लैश स्मॉल यू, ठीक है, मैंने आ, लिखा है मान लो सेवेंटी एट, ओके, इसको चाहिए बाइनरी में, एक सेकेंड, ठीक है। तो ये क्या आ गया मेरा, आपको पता है कि जो मेरा हेक्साडेसिमल में ये वन ज़ीरो वन ज़ीरो जो मैंने लिखा है ये टेन होता है, one zero one zero binary में टेन होता है। इसको मैंने जब कन्वर्ट किया तो ये मेरा आया ए, ठीक है। ये ज़ीरो क्यों आ रहा है साथ में, ये मुझे चेक करना पड़ेगा। वैसे इसका आंसर सिर्फ ए आना चाहिए था, ठीक है। तो आप ये समझो कि इस तरीके से ये मेरे एस्केप कैरेक्टर्स जो हैं ये वर्क करते हैं। आपको ज़्यादा काम मैं आपको बता दूं कि किनका पड़ेगा आपको, आपको ज़्यादा काम स्लैश एन का पड़ेगा, स्लैश टी का पड़ेगा, ठीक है। या फिर आपको अगर कोट्स भी प्रिंट करने हैं, वैसे इनकी रिक्वायरमेंट पड़ती नहीं है। मेनली आपको जो ये ग्रीन में दिख रहे हैं ना आपको स्लैश एन और स्लैश टी, इन्हीं का आप यूज़ करोगे, बाकी आपके काम नहीं आने वाले हैं। नेक्स्ट है मेरा कि मेरी जो पाइथन के अंदर स्ट्रिंग के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। तो बेसिकली हमारी स्ट्रिंग के यहाँ पे दो टाइप्स हैं। स्ट्रिंग क्या होती है हमने डिस्कस किया था लास्ट क्लास में कि अगर आप कोई भी चीज़ जैसे वेरिएबल के अंदर सेव कर रहे हो, जैसे किसी का नाम है, जैसे मैंने लिखा है ए इक्वल टू हेलो, ठीक है, तो जो भी मैंने डबल कोट्स में पास किया है ये हेलो, तो ये क्या है, मेरा स्ट्रिंग है। तो ये स्ट्रिंग जो है ये ए के अंदर मेरा सेव हो गया, राइट। तो इसको स्ट्रिंग बोलते हैं। जैसे ये जो हेलो पास किया है डबल कोट्स के अंदर, ये मेरा एक स्ट्रिंग है। तो स्ट्रिंग मेरी जो है वो दो टाइप की होती है, एक होती है सिंगल लाइन, एक होती है मल्टीपल लाइन। जो मैंने आपको अभी एग्जांपल दिखाया था ए इक्वल टू हेलो, वो सिंगल लाइन है, मैंने एक ही लाइन में स्ट्रिंग पास की है। मल्टीपल लाइन होती है कि मैं एक ही वेरिएबल के अंदर जो है वो मल्टीपल लाइंस के अंदर, जैसे एक मैंने स्ट्रिंग लिखी पहली लाइन में, फिर दूसरी लाइन में, वो सारा कुछ एक ही वेरिएबल के अंदर जाके सेव हो जाएगा। वो आपको अभी मैं इसका एग्जाम्पल आपको दिखा देता हूँ। जैसे अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि ये मेरे सिंगल लाइन स्ट्रिंग्स हैं। जैसे मैंने यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिख रहा है, मैंने लिखा है name equal to double quotes और फिर लिखा है केवी। अब आपको दिख रहा होगा कि डबल कोट्स मैंने बंद नहीं किए यहाँ पे, सिर्फ केवी लिख के छोड़ दिया है। जब मैं एंटर मारूंगा तो ये दिखा रहा है कि ये एरर शो करेगा। क्यों? क्योंकि मैंने डबल कोट्स जो है वो एंड में नहीं लगाए हैं। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है हमेशा कि स्ट्रिंग के अंदर डबल कोट स्टार्टिंग में भी आएगा और लास्ट में भी आएगा, तभी वो आपका रन होगा, वरना एरर शो करेगा आपका। मल्टीपल लाइन स्ट्रिंग्स क्या होती हैं कि मैंने अगर एक लाइन से ज़्यादा में अगर पास करना है, जैसे आपको यहाँ पे एग्जांपल दिख रहा है, मैंने एक वेरिएबल लिया है नेम, इसके अंदर मैंने एक एड्रेस पास किया है, तो डबल कोट्स के अंदर पहले मैंने लिखा है वन बाई सिक्स, फिर लिखा है मॉल रोड, और फिर मैंने कानपुर जो है वो नेक्स्ट लाइन में लिखा है, तो मैंने यहाँ पे एक स्लैश लगा दिया। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे एक स्लैश लगा दिया, तो इससे क्या आएगा मेरा, ये नेक्स्ट लाइन में अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया है कानपुर, तो ये इसको एरर शो नहीं करेगा, लेकिन स्टिल ये उसको एक ही लाइन में लेगा। जब मैंने इस नेम को प्रिंट किया, नेम की वैल्यू को, तो देखो ये मेरा पूरा का पूरा एक ही लाइन में आ गया। ठीक है, तो ये स्लैश यहाँ पे है, ये मेरी सिर्फ हेल्प कर रहा है कि मैं नेक्स्ट लाइन के अंदर जो है वो अपनी स्ट्रिंग को पास कर सकता हूँ, लेकिन वो कंसीडर एक ही लाइन में होगी। अगर आपको स्टोर ही मल्टीपल लाइंस के अंदर करना है तो उसके लिए ये तरीका होता है कि आप ट्रिपल कोट्स यूज़ करोगे। मैंने एक वेरिएबल लिया है एड्रेस, उसमें पास किया है ट्रिपल कोट्स। ठीक है, तीन बार कोट्स लगाए मैंने, फिर कोई एड्रेस लिखा है ये पहली लाइन में, फिर दूसरी लाइन में, फिर तीसरी लाइन में एंटर मार मार के, और फिर मैंने वापस से ट्रिपल कोट्स उसको बंद कर दिए हैं। जब मैं इसको प्रिंट करूँगा तो ये मेरा वापस से उसी फॉर्मेट में प्रिंट होगा, पूरा मेरा एक अलग-अलग लाइंस के अंदर। ठीक है, तो इस तरीके से मेरे मल्टीपल लाइन स्ट्रिंग्स जो हैं ये वर्क करती हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि आपके काम का जो है वो सिंगल लाइन ही होगा, मल्टीपल लाइन में ज़्यादा हम लोग काम करते नहीं हैं। ठीक है, आप लोग सिंगल लाइन स्ट्रिंग ही यूज़ करोगे जब भी आप स्ट्रिंग के बारे में कोई भी प्रोग्राम बनाओगे।
नेक्स्ट है साइज़ ऑफ़ स्ट्रिंग। वैसे पाइथन के अंदर चाहे आप अल्फ़ाबेट ले लो, चाहे आप नंबर ले लो, हर एक का साइज़ पहले से फिक्स्ड होता है कि वो कितने बाइट्स यूज़ करेगा मेमोरी की स्टोर होने के लिए। ठीक है, अगर मैं स्ट्रिंग की बात करूँ तो स्ट्रिंग का एक अल्फ़ाबेट जो होता है वो जनरली वन बाइट लेता है स्टोर करने के लिए। तो यहाँ पे सिर्फ़ ये कैलकुलेट करवाया गया है कि अगर मेरे पास कोई स्ट्रिंग्स हैं तो मैं अगर कैलकुलेट करूँ कि वो कितना साइज़ लेगी स्टोर होने के लिए मेमोरी के अंदर। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है ये डबल स्लैश, ठीक है, आपको पता है कि यहाँ पे डबल स्लैश का मतलब क्या है, मेरा ये एस्केप करेक्टर है और इसका मतलब सिंगल स्लैश होता है। जैसे हमने अभी पीछे देखा था, इसमें आपको पहले ही दिख रहा है डबल स्लैश, इसका मतलब क्या है, बैक स्लैश होता है। तो क्योंकि ये एक सिंगल करेक्टर को ही रिप्रेजेंट कर रहा है इसलिए इसका साइज़ वन है। ठीक है, दूसरा है मेरा, जैसे ये ए बी सी लिखा हुआ है तो इसका साइज़ आपको दिख रहा है थ्री, क्योंकि इसके अंदर तीन है। नेक्स्ट आपको दिख रहा है स्लैश ए और बी। आपको पता है कि स्लैश ए जो होता है वो किसके लिए होता है, वो बेल के लिए होता है। जैसे मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, जैसे ये स्लैश एल आपको दिख रहा है, स्लैश ए आपको दिख रहा है आस्काई बेल के लिए। तो क्योंकि ये एक सिंगल करेक्टर है स्लैश ए, तो इसलिए इसका साइज़ वन होगा और इसके साथ जो बी लिखा हुआ है इसका साइज़ वन होगा, तो इसलिए टोटल साइज़ का टू हो गया। नेक्स्ट मेरा है मीरा। अब देखो मीरा का यहाँ पे पाँच हो जाएगा, M E E R A, तो ये पाँच हो जाएगा इसका साइज़, स्लैश और फिर डबल कोट्स। आपको पता है कि ये हमारा एस्केप करेक्टर होता है, स्लैश और फिर डबल कोट्स, इसका मतलब क्या होता है, डबल कोट्स होते हैं, तो इसलिए ये वन हो जाएगा। तो पाँच और एक छः और एस मेरा सात, एक स्पेस है मेरे पास, तो ये हो गया आठ, फिर टी ओ वाई तीन हो गया, तो आठ और तीन ग्यारह, तो मेरा साइज़ ग्यारह हो गया। आपको ये चीज़ याद रखनी है कि स्पेसेस भी काउंट होते हैं, क्योंकि स्पेस भी जो है वो मेमोरी के अंदर स्टोर होता है। सेम मेरा विकीज है जो है, आपको दिख रहा है कि वी आई सी के वाई, ठीक है, और फिर डबल कोट्स और फिर एस, तो ये मेरा कितना हो गया size, one two three four five six seven, तो मेरा ये साइज़ हो गया सेवन। तो इस तरीके से मेरे जो हैं वो साइज़ हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूँ कि ये सिर्फ आपको यहाँ पे दिखाने के लिए है कि साइज़ कैसे कैलकुलेट होता है, क्योंकि जनरली हम लोग मैनुअली नहीं करते हैं पाइथन के अंदर। हमारे पास एक फंक्शन होता है जिसका नाम होता है लेन। लेन जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है अभी, हमारे पास लेन नाम का फंक्शन है ये, इसकी हेल्प से हम लोग लेंथ निकाल सकते हैं किसी भी स्ट्रिंग की। कोई स्ट्रिंग कितनी भी बड़ी हो, मैं लेन फ़ंक्शन के अंदर उसको पास करूँगा और ये उसकी लेंथ निकाल के मुझे दे देगा कि उसका साइज़ कितना है। ठीक है, जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिख रहा है कि मैंने लेन के अंदर एक स्ट्रिंग पास की है, लेन के ब्रैकेट में डबल कोट्स ए बी सी, इसने इसका आउटपुट दे दिया थ्री। ठीक है, तो हम लोग पाइथन के प्रोग्राम्स के अंदर लेंथ फ़ंक्शन का ही यूज़ करेंगे किसी भी स्ट्रिंग की लेंथ निकालने के लिए। ओके, तो इसमें एग्जांपल्स और दिखाए गए हैं यहाँ पे। ठीक है, जैसे यहाँ पे ये एक एड्रेस के अंदर मैंने मल्टीपल लाइंस में एक स्ट्रिंग जो है वो सेव की थी। इसका जब मैंने लेंथ निकाला तो इसका 18 आया। जैसे मैंने आपको बताया था कि स्पेसेस भी काउंट होते हैं साइज़ के अंदर, तो ऐसे ही हमारा न्यू लाइन जो होती है वो भी काउंट होती है स्पेस के अंदर। तो आप अगर काउंट करोगे तो देखो one two three four five, तो सिविल मेरा फाइव हो गया, एक स्पेस हो गया सिक्स, लाइंस अगेन मेरा फाइव है तो सिक्स और फाइव इलेवन। ठीक है, फिर मेरा नेक्स्ट लाइन है तो ये हो गया ट्वेल्व, और फिर है मेरा ये एक दो तीन चार पाँच छः, तो कानपुर मेरा सिक्स है तो ट्वेल्व प्लस सिक्स एटीन, तो साइज़ एटीन आ गया। ठीक है, तो स्पेसेस हो, न्यू लाइंस हो, ये सारी मेरी साइज़ के अंदर कैलकुलेट होती है। ठीक है, तो इस तरीके से मैं किसी भी स्ट्रिंग का साइज़ जो है वो कैलकुलेट कर सकता हूँ। आपको यहाँ से इस टॉपिक्स में ध्यान क्या रखना है कि मेरा लेंथ फ़ंक्शन जो है वो मेरे काम आता है किसी भी स्ट्रिंग की लेंथ निकालने के लिए। नेक्स्ट है मेरा न्यूमेरिक लिटरल्स। ठीक है, जैसे मैंने बताया था कि मैं वेरिएबल के अंदर वैल्यूज सेव करता हूँ, तो जैसे मैंने वेरिएबल के अंदर स्ट्रिंग सेव की थी वैसे ही मैं वेरिएबल के अंदर न्यूमेरिक वैल्यूज़ भी सेव करता हूँ। तो न्यूमेरिक वैल्यूज़ जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की हो सकती हैं। तो इसमें पहला टाइप है इंटीजर वैल्यूज़, मतलब वो वैल्यूज़ जिन पे प्लस या माइनस साइन हो। आपको पता है प्लस साइन हम लोग लगाते नहीं हैं, लेकिन अगर कोई वैल्यू माइनस की हो, नेगेटिव हो, तो माइनस साइन लगाते हैं। ठीक है, तो वो वैल्यूज़ जिन पे पॉजिटिव या नेगेटिव साइन हो, तो जैसे ये डेसिमल वैल्यूज़ है मेरी माइनस फिफ्टी है, हंड्रेड है, ये सारी मेरे इंटीजर लिटरल्स हैं। इसके अलावा जो भी आपने फर्स्ट यूनिट में पढ़ा था, डेसिमल है, ऑक्टल है, हेक्साडेसिमल है और मेरा बाइनरी है, ये सारे मेरे इंटीजर लिटरल्स के अंदर आते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि मेनली हम लोग जो काम करेंगे वो डेसिमल के साथ ही करेंगे, मतलब नॉर्मल वैल्यूज़, नॉर्मल जो आपने नंबर्स पढ़े हैं उन्हीं के साथ हम लोग काम करेंगे। ज़्यादा हम लोग ऑक्टल या हेक्साडेसिमल की वैल्यूज़ यूज़ नहीं करने वाले हैं, तो इतना ज़्यादा इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है तो इस तरीके से मैं इसको सेव करता हूँ। ये ध्यान रखना है आपको कि इसको सेव करने का तरीका क्या होता है कि अगर मुझे कोई ऑक्टल वैल्यू सेव करनी है तो मैं सबसे पहले जैसे ऑक्टल वैल्यू तो सबसे पहले मैं लगाऊँगा ज़ीरो, उसके बाद लिखूँगा ओ, और उसके बाद मैं जो वैल्यू लिखूँगा वो मेरी ऑक्टल में होगी। ठीक है तो जैसे यहाँ पे आपको एग्जांपल दिख रहा है कि मैंने एक वेरिएबल के अंदर पहले लिखा है ज़ीरो, फिर ओ और फिर लिखा है टेन, तो इसने यहाँ पे सेव कर लिया, तो इसको प्रिंट कराया तो इसका आया एट, मतलब मेरी टेन जो वैल्यू है वो मेरी ऑक्टल के अंदर है। ठीक है, और ये जो प्रिंट हो रहा है ये मेरा डेसिमल वैल्यूज़ हैं। तो आपको कन्वर्जन्स पता है, ये कन्वर्ट होके प्रिंट होती हैं वैल्यूज़। ऐसे ही मेरा हेक्साडेसिमल के अंदर पहले लिखोगे ज़ीरो, फिर ओ और फिर आपने एफ लिखा है। एफ का मतलब है, अच्छा एक चीज़ और इसमें थोड़ी गलती है, यहाँ पे मेरा ओ नहीं आएगा, एक्स आएगा, क्योंकि यहाँ पे देखो इसका फॉर्मेट क्या है, ज़ीरो और फिर एक्स है। ज़ीरो और ओ जो है वो ऑक्टल का है और ज़ीरो और एक्स जो है वो हेक्साडेसिमल का है। तो यहाँ पे ज़ीरो एक्स और फिर उसके बाद जो भी आप लिखोगे वो आएगा मेरा हेक्साडेसिमल वैल्यू। तो एफ आपको पता है फिफ्टीन होता है, अगर आपने पहला यूनिट अच्छे से पढ़ा हो तो मेरा हेक्साडेसिमल का जो एफ होता है वो फिफ्टीन होता है इसका मतलब। तो उसको जब मैंने प्रिंट किया तो यहाँ पे मेरा फिफ्टीन आ गया। तो इस तरीके से मेरे ये जो न्यूमेरिक लिटरल्स हैं ये वर्क करते हैं। ठीक है, अगर आप बोलोगे तो मैं इनको रन करके दिखा देता हूँ आपको। जैसे आ, मैंने यहाँ पे लिखा a equal to zero x F, तो ये मैंने हेक्साडेसिमल वैल्यू पास की है। मैं इसको एंटर मारता हूँ। अब जब मैं इसको प्रिंट कर दूंगा ए को, ठीक है, ए मैंने प्रिंट कर दिया तो यहाँ पे फिफ्टीन आ गया इसका। ठीक है, ये फिफ्टीन आ गया यहाँ पे। तो इस तरीके से ये मेरा वर्क करता है। नेक्स्ट है मेरे, अब हम न्यूमेरिक लिटरल्स के अंदर ही हैं, लेकिन दूसरे टाइप की वैल्यू है फ्लोटिंग पॉइंट। फ्लोटिंग पॉइंट का मतलब होता है डेसिमल वाली वैल्यूज जिसके अंदर पॉइंट लगा हो, जैसे होता है nine point five, nine point six. इससे पहले हम लोग जो देख रहे थे वो कंप्लीट वैल्यूज थी, उसमें कोई डेसिमल या पॉइंट वाली वैल्यू नहीं थी। लेकिन यहाँ पे अब हम लोग पढ़ रहे हैं पॉइंट वाली वैल्यूज। ठीक है, तो जैसे ट्वेल्व पॉइंट ज़ीरो है, minus fifteen point eight six है, ये यहाँ पे एग्जाम्पल है, ये नॉर्मल सी चीज़ है, ये आपको पता है क्या होता है। ठीक है, दूसरा है मेरा एक्सपोनेंट। ओके, इसमें एक और टाइप की वैल्यू होती है जिसको बोलते हैं एक्सपोनेंट की फॉर्म में। मतलब आपको पता है कि मैथ में पढ़ा होगा कि वैल्यू होती है फिर मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर होती है।
राइट। तो इस तरीके से भी आप यूज़ कर सकते हो। जैसे इसमें आपको एग्जांपल दिखा, दिखाया गया है कि जैसे ये वैल्यू है मेरी zero point one zero five into ten raise the power two. हम लोग जनरली मैथ के अंदर इसका यूज़ करते हैं एक्सपोनेंशियल वाली वैल्यू का। तो अगर आपको यहाँ पे किसी वेरिएबल के अंदर ये वाली वैल्यू सेव करनी है इसी टाइप से, तो आप क्या लिखोगे, आप ऐसे लिखोगे उसको zero point one zero five E zero two, उसका मतलब यही होता है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं एक्सपोनेंट वाली वैल्यूज़ भी सेव कर सकता हूँ ई लगा के। ई के बाद जो मैं लिखूंगा ज़ीरो टू ज़ीरो फाइव या टेन, तो वो क्या होगा, टेन रेज दी पावर हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे अब दिखाया गया है कि मैंने जब अलग-अलग टाइप की वैल्यूज़ को जब मैंने स्टोर किया किसी वेरिएबल के अंदर और फिर मैंने ये चेक किया कि उस वेरिएबल का अब टाइप क्या है, तो जिस टाइप की वैल्यू मैंने सेव की थी उसी टाइप का वो मेरा आउटपुट देगा। जैसे मैंने ए के अंदर हंड्रेड स्टोर किया, तो जब मैंने चेक किया कि ए का टाइप क्या है, ये मेरी कमांड होती है ये चेक करने के लिए कि एक ए वेरिएबल के अंदर किस टाइप की वैल्यू है, तो उसने आउटपुट दे दिया इंट, मतलब ए के अंदर इंटीजर वाली वैल्यूज़ हैं। जब मैंने स्टोर किया टेन पॉइंट फाइव, तो उसने बताया बी के अंदर फ्लोट वाली वैल्यू है। फ्लोट आपको पता है इंटीजर डॉट वाली वैल्यूज होती है, जिसमें पॉइंट लगता है। जब मैंने स्टोर किया डबल कोट्स के अंदर हेलो, तो उसने दे दिया कि इसके अंदर स्ट्रिंग टाइप की वैल्यूज़ हैं, ठीक है। जब मैंने ए के अंदर इस टाइप से स्टोर किया तो उसने बताया कि ये टपल है। टपल हम लोगों ने अभी पढ़ा नहीं है, ठीक है, ये आपके पाइथन के अंदर ही आएगा। जैसे अभी हम लोग वेरिएबल पढ़ रहे हैं ना कि वेरिएबल के अंदर ए के अंदर हंड्रेड डाल दिया, ए के अंदर बी के अंदर टेन पॉइंट फाइव डाल दिया, तो ये चीज़ें क्या है कि मैं एक वेरिएबल के अंदर एक ही वैल्यू स्टोर जो है वो कर रहा हूँ अभी तक। लेकिन अगर आपको एक वेरिएबल के अंदर एक से ज़्यादा वैल्यू स्टोर करनी है तो उसके लिए मेरा टपल यूज़ होता है। टपल के अलावा भी काफ़ी चीज़ें हैं, जैसे लिस्ट यूज़ होती है, डिक्शनरी यूज़ होती है, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे पाइथन के अंदर ही, ठीक है। तो अभी लास्ट वाले पे कंफ्यूज मत होना कि टपल क्या होता है। तो इसमें आपको दिख रहा है कि एक से ज़्यादा वैल्यू ए के अंदर स्टोर की हुई है, ठीक है। तो मैं अगर आपको इसको रन दिखाऊं करके, जैसे मैंने लिखा है ए इक्वल टू टेन, और जब मैंने type, type of A check किया तो उसने मुझे इंट बता दिया, ठीक है। तो इसी टाइप से मेरे ये सारे वर्क कर जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है मेरे बुलियन लिटरल्स। बुलियन हम अगेन हम लोगों ने फर्स्ट यूनिट में पढ़ा था कि बुलियन क्या होता है। बुलियन के अंदर हम लोग सिर्फ ट्रू और फॉल्स की बात करते हैं, ठीक है, ट्रू या फॉल्स। तो इसमें क्या होगा कि जब मैं कंडीशंस वगैरह चेक करूंगा जैसे मैंने चेक किया ए ग्रेटर देन टेन, अगर ए की वैल्यू ग्रेटर देन टेन है तो जब ये कंडीशन चेक होगी तो इस कंडीशन का जो आउटपुट है वो या तो ट्रू आएगा या फॉल्स आएगा, ठीक है। तो उनको बोलते हैं हम बुलियन लिटरल्स। तो जैसे आपको यहाँ पे एग्जांपल दिख रहा है कि मैंने क्या किया कि एक वेरिएबल लिया इज़ मैरिड, इज़ मैरिड मेरा एक वेरिएबल है। हमने वेरिएबल बनाने के रूल्स पढ़े थे लास्ट क्लास में, ठीक है। तो आप वेरिएबल का नाम लंबा भी हो सकता है, एक सिंगल अल्फ़ाबेट भी हो सकता है। जैसे हमने पीछे सिर्फ ए देखा था, ए इक्वल टू हंड्रेड, तो ए भी एक वेरिएबल था और यहाँ पे इज़ मैरिड भी एक वेरिएबल है, उसके अंदर मैंने स्टोर कर दिया ट्रू, ठीक है। तो जब मैंने टाइप चेक किया इज़ मैरिड का तो उसने मुझे बताया बूल कि ये बूल टाइप का है, बुलियन टाइप का है। ये कैसे यूज़ होंगे हम आगे देखेंगे, आगे वाले जो स्लाइड्स आएंगी उसके अंदर। अभी आप सिर्फ ये देखो कि बुलियन वैल्यूज़ जो होती हैं उसके अंदर ट्रू होता है, फॉल्स होता है, ठीक है। तो जो हम कंडीशंस वगैरह चेक करेंगे उसके अंदर मेनली हमारी बुलियन वैल्यूज़ यूज़ होती हैं कि जब मैं कंडीशन लगाता हूँ तो कंडीशन या तो ट्रू आती है या फॉल्स आती है, तो उसके बेसिस पे मैं आगे जाके जो भी डिसीजन लेने होंगे वो लूँगा। इसके बाद है मेरा एक स्पेशल लिटरल है जिसको बोलते हैं हम नन, ठीक है। नन, नन क्या होता है? नन का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ वैल्यू। जैसे मैंने ए इक्वल टू टेन लिखा है तो ए के अंदर टेन है, लेकिन जब मैंने लिखा है सैलरी इक्वल टू नन, यहाँ पे आपको दिख रहा है स्क्रीन पे लिखा है सैलरी इक्वल टू नन, मतलब सैलरी के अंदर मैंने नन डाल दिया, मतलब सैलरी के अंदर कुछ नहीं है। नन का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ वैल्यू, कोई वैल्यू नहीं है। तो जब मैं इसका टाइप प्रिंट कराया तो वहाँ पे टाइप आ गया। इसका भी यूज़ होता है, ठीक है। वैसे हम लोग जो भी एग्जाम्पल देखेंगे उसके अंदर नन हम लोग यूज़ नहीं करने वाले हैं, लेकिन इसका भी आप लोग यूज़ कर सकते हो, ठीक है। वैसे हम लोग ज़्यादा यूज़ नहीं करने वाले हैं इसका किसी भी प्रोग्राम के अंदर, तो ज़्यादा इसकी में सोचने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप देख लो कि ये होता क्या है। नेक्स्ट है मेरे complex numbers. Complex number math में पढ़े होंगे आपने कि एक रियल पार्ट होता है, एक इमेजिनरी पार्ट होता है, तो यहाँ पे भी आप उसको स्टोर कर सकते हो। तो जैसे एग्जांपल मैंने लिखा है x equal to one plus zero j, ठीक है। तो आपको पता है कि पहला पार्ट जो होता है वो रियल होता है, दूसरा पार्ट मेरा इमेजिनरी होता है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है यहाँ पे कि कंप्यूटर जो है इनको अलग-अलग लेता है। मतलब अगर आपको सिर्फ रियल पार्ट प्रिंट करना है किसी कॉम्प्लेक्स नंबर का, तो आप डॉट रियल की हेल्प से उसको प्रिंट कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो, मैंने लिखा है y equal to nine minus five j, तो नाइन मेरा रियल पार्ट है और फाइव मेरा इमेजिनरी पार्ट है, माइनस फाइव इमेजिनरी पार्ट है मेरा।
तो मैंने जब प्रिंट कराया, मैंने प्रिंट कराया y डॉट रियल, y मेरा वेरिएबल है, उसका रियल पार्ट, तो y क्या है मेरा कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो y डॉट रियल लिखा है, इसका मतलब है कि y जो है उसका रियल पार्ट मुझे प्रिंट करना है। रियल पार्ट क्या है मेरा नाइन, तो यहाँ पे देखो कि मेरा नाइन प्रिंट हो गया नीचे। सेम मैंने लिखा है y dot I M A G, ये प्रिंट करेगा इमेजिनरी पार्ट। इमेजिनरी पार्ट क्या है इसका माइनस फाइव, तो माइनस फाइव नीचे प्रिंट हो गया। यहाँ पे ये ब्रैकेट्स लगाना मत भूलना, ठीक है, ये ब्रैकेट्स आएँगे यहाँ पे, तो ब्रैकेट लगाना मत भूलना। ओके, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है कॉम्प्लेक्स नंबर्स में। वैसे मैं फिर बता दूँ, कॉम्प्लेक्स नंबर हम लोग ज़्यादा यूज़ नहीं करने वाले हैं किसी भी प्रोग्राम के अंदर। ओके, नेक्स्ट है मेरा conversion from one type to another type. तो इसमें ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा जो पाइथन के अंदर कन्वर्जन्स जो होते हैं वो ऑटोमेटिक होते हैं। मतलब मुझे स्पेशली जाके कन्वर्ट करने की रिक्वायरमेंट ज़्यादा नहीं पड़ती है। जैसे इसमें आपको एग्जांपल दिख रहा है कि जब मैंने स्टार्टिंग में लिखा x इक्वल टू हंड्रेड, तो x के अंदर हंड्रेड आ गया। तब मैंने इसका x का टाइप चेक किया तो इंटीजर टाइप था। ठीक है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ एग्जांपल, मैंने लिखा x इक्वल टू हंड्रेड, ठीक है, तो जब मैंने टाइप चेक किया x का तो उसने मुझे बताया कि वो इंटीजर टाइप का है। फिर मैंने सेम x के अंदर स्टोर कर दिया, मान लो हेलो, सेम सेम वेरिएबल है जिसके अंदर मैंने अभी हंड्रेड स्टोर किया था, उसका टाइप मेरा इंटीजर था, उसी वेरिएबल के अंदर मैंने अब हेलो स्टोर कर दिया है। तो अब क्या होगा, अब मैं अगर इसका टाइप चेक करूँगा, टाइप ऑफ एक्स, तो अब देखो उसने मुझे टाइप दिया string S T R, right. तो ये क्या हो गया मेरा, ये मेरा कन्वर्ट हो गया one type to second type. ठीक है, तो इस टाइप से मैं जो टाइप कन्वर्जन्स है वो बड़े इजीली जो है वो कर सकता हूँ। मुझे ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। सीधा मैं एक वेरिएबल के अंदर जब एक वैल्यू स्टोर कर रहा हूँ तो उसी वेरिएबल के अंदर जब मैं दूसरे टाइप की वैल्यू स्टोर करता हूँ तो वो मेरा टाइप ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाता है। जैसे मैंने x के अंदर हंड्रेड स्टोर किया था तो मेरा टाइप जब मैंने उसका प्रिंट कराया तो मेरा इंटीजर टाइप था, और जब मैंने उसी x के अंदर हेलो स्टोर कराया तो हेलो मेरा जो है वो स्ट्रिंग टाइप है। तो जब मैंने इसका टाइप प्रिंट कराया तो इसने एस टी आर दिया। तो मैंने x वेरिएबल की,
डागर कौन सी क्लास है?
सर ये इलेवेंथ बी है।
इलेवन बी है।
हाँ जी सर, अपनी कार में पढ़ा रहा हूँ बैठ के।
हाँ जी। सर यहाँ पे जो कोविड के पेशेंट्स आ रहे हैं ना, उनका डेटा एंट्री करना है आईसीएमआर की वेबसाइट के ऊपर। हाँ जी। Sir eight to two. हाँ सर, मेरे साथ ही है, उनसे मैंने बात की हुई है, तो वो अभी एंट्री कर रहे हैं वहाँ पे, तो मैं क्लास ले रहा हूँ। सर अब क्या बताऊँ, काम तो सर है ही, क्योंकि पेशेंट्स आते हैं। आज भी चालीस पेशेंट आए हैं, तो उनकी जो एंट्री करना है ना, काफ़ी काफ़ी सारा होता है डेटा एंट्री करने के लिए एक एक पेशेंट का। नहीं सर, कोई आइडिया नहीं है। हाँ जी। ठीक है सर, ओके। ओके, तो ऐसे मेरा टाइप कन्वर्जन हो जाता है बड़े इजीली, ज़्यादा मुझे सोचने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा भी मैं अगर खुद से कन्वर्ट करना चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ। मैंने पीछे देखा कि आ, मुझे अलग से कुछ करने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ी। मैंने जब एक्स के अंदर इंटीजर टाइप स्टोर किया था तो वो मेरा एक्स इंटीजर बन गया था। सेम एक्स के अंदर जब मैंने स्ट्रिंग जो है वो स्टोर किया तो वो मेरा स्ट्रिंग टाइप बन गया था, ठीक है। लेकिन मैं अगर खुद से चाहूँ कुछ लिख के उसको कन्वर्ट करना चाहूँ तो वो भी मैं कर सकता हूँ, ठीक है। उसके लिए मुझे यहाँ पे सिंपल ये फंक्शंस यूज़ करने पड़ेंगे। जैसे अगर मुझे इंटीजर वैल्यू में स्टोर करना है तो मुझे ये यूज़ करना है इंट और फिर ब्रैकेट में कोई भी वैल्यू, तो वो मेरा ऑटोमेटिकली इंटीजर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका एग्जाम्पल हमने लास्ट क्लास में देखा था जब मैंने इनपुट स्टेटमेंट यूज़ किया था कि जब हमने यूज़र से वैल्यूज़ इनपुट में ली थी। मैंने लास्ट क्लास में आपको एक एग्जांपल कराया था कि मैं यूज़र से दो वैल्यूज़ इनपुट में ले रहा था, दोनों को ऐड करके उनको प्रिंट कर रहा था, ठीक है। उस टाइम पे मैंने क्या किया था कि यूज़र से जब एक वैल्यू इनपुट में ली थी उसको मैंने इंटीजर में कन्वर्ट किया था, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि बाय डिफ़ॉल्ट जब मैं यूज़र से इनपुट लेता हूँ तो यूज़र चाहे किसी भी टाइप की वैल्यू दे मुझे, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट पाइथन के अंदर वो स्ट्रिंग की फॉर्म में सेव होता है। अगर यूज़र ने मुझे टेन इनपुट में दिया है तो वो टेन भी एज ए स्ट्रिंग कंसीडर होता है। जनरली क्या है कि टेन एक नंबर है, लेकिन पाइथन यूज़र से जो भी इनपुट लेता है उसको स्ट्रिंग कंसीडर करता है। तो उस केस में मुझे उसको कन्वर्ट करने की रिक्वायरमेंट पड़ी थी उस इनपुट को, तो मैंने क्या किया था, जो इनपुट स्टेटमेंट थी उसके आगे मैंने इंट लगा दिया था। जैसे मैं आपको वापस से दिखा देता हूँ एग्जाम्पल, अगर आप लोग भूल गए होंगे तो।
जैसे मैंने लिखा a equal to input input function use होता है यूज़र से इनपुट लेने के लिए। जैसे मैंने लिखा एंटर अ नंबर, यूज़र से एक नंबर इनपुट में लिया, मैंने ए में कर दिया ए प्लस टेन, मतलब यूज़र जो भी इनपुट देगा, जो भी नंबर देगा, उसमें मैंने टेन ऐड कर दिया और फिर मैंने इसको प्रिंट कर दिया, प्रिंट कर दिया मैंने ए। अब आप देखो यहाँ पे जब मैं आपको बता रहा हूँ कि यूज़र जो भी इनपुट देगा, मेरा जो पाइथन है उसको बाय डिफ़ॉल्ट स्ट्रिंग लेगा। तो स्ट्रिंग जब मेरा ए स्ट्रिंग टाइप का हो जाएगा और उस स्ट्रिंग में मैं टेन ऐड करना चाहूँगा तो वो मुझे एरर देगा, क्योंकि ये एडिशन सब्ट्रैक्शन ये तो नंबर्स के ऊपर होता है। तो यूज़र अगर मुझे अगर इनपुट कुछ कोई नंबर भी देगा लेकिन पाइथन उसको बाय डिफ़ॉल्ट स्ट्रिंग ही लेगा, तो ये मुझे एरर देगा। मैं इसको आपको रन करके दिखाता हूँ। तो ये मुझसे एक नंबर मांग रहा है इनपुट में, मैंने दे दिया मान लो फिफ्टी, तो इसने मुझे यहाँ पे एरर दिखाया और एरर देखो क्या है, ठीक है। ये जो है ये स्ट्रिंग नंबर्स को जो है वो ऐड नहीं कर सकता है, क्योंकि मेरा ए जो है वो स्ट्रिंग है। तो मुझे यहाँ पे इसको कन्वर्ट करने की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो मैंने इसके पहले लिख दिया इनपुट से पहले इंट और इसको ब्रैकेट में डाल दिया पूरे को, ठीक है। तो मैंने लिखा ए इक्वल टू इंट और ब्रैकेट में डाल दिया इनपुट एंटर नंबर। अब इससे क्या होगा कि इस स्टेटमेंट से यूज़र एक नंबर इनपुट में देगा, ठीक है। इसके बाद वो नंबर जो भी आएगा वो इंटीजर में कन्वर्ट हो जाएगा और फिर वो ए के अंदर सेव हो जाएगा। अब मैं इसको रन करता हूँ तो देखना, मैं सेम काम कर रहा हूँ, मैं 50 इनपुट में दे रहा हूँ। अब देखो इसका आंसर 60 आ गया, 50 में 10 प्लस हो गया। तो इस तरीके से मैं अगर खुद से भी चाहूँ तो कन्वर्जन कर सकता हूँ। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैं इंट इंट यूज़ कर सकता हूँ इंटीजर में कन्वर्ट के लिए, फ्लोट यूज़ कर सकता हूँ जो डॉट वाली वैल्यूज़ हैं उसमें कन्वर्ट करने के लिए, एस टी आर यूज़ कर सकता हूँ स्ट्रिंग वैल्यूज़ में कन्वर्ट करने के लिए, और बूल यूज़ कर सकता हूँ बुलियन वैल्यूज़ में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। इसी का एग्जाम्पल यहाँ पे दिखाया गया है मुझे कि मैंने ए के अंदर लिया है 50.25, फिर मैंने क्या किया है कि इंट ए, ए को इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया है, क्योंकि ए मेरी क्या है डॉट वाली वैल्यूज़ हैं। तो जब मैंने इसको ए को इंटीजर में कन्वर्ट किया तो उसका डॉट वाला पार्ट हट जाएगा, सिर्फ 50 बच जाएगा और वो बी के अंदर स्टोर हो जाएगा। और फिर मैंने बी को प्रिंट कर दिया तो 50 मेरा आउटपुट आ गया, ठीक है। इस तरीके से मेरा यहाँ पे कन्वर्जन वर्क करता है।
ओके, तो ये सिंपल इनपुट आउटपुट स्टेटमेंट्स हैं। ये मैंने आपको एग्जांपल लास्ट क्लास में भी कराया था, अभी भी मैंने आपको दिखा दिया है कि इनपुट स्टेटमेंट कैसे वर्क करती है। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि मैंने यहाँ पे एक इनपुट लिया है, एंटर योर मार्क्स। इसको जब मैंने स्टोर कराया मार्क्स नाम के वेरिएबल के अंदर, और यूज़र ने जब हंड्रेड जो है वो इनपुट दिया, और जब मैंने इस वेरिएबल का टाइप चेक किया तो वो स्ट्रिंग दिखा रहा है। यही चीज़ मैंने आपको बताई थी कि बाय डिफ़ॉल्ट जो है मेरा पाइथन के अंदर वो स्ट्रिंग ही लेता है। तो यूज़र ने जब हंड्रेड इनपुट दिया तब भी उस वेरिएबल का जो टाइप था वो स्ट्रिंग ही था। तो इसीलिए यही चीज़ यहाँ पे बोल्ड लिखी हुई है, ठीक है। तो यही चीज़ मैंने आपको अभी एक्सप्लेन भी किया था और एग्जाम्पल के थ्रू भी मैंने आपको दिखाया था। ये मेरी सिंपल इनपुट आउटपुट स्टेटमेंट फिर से है कि मैंने एक वेरिएबल के अंदर यहाँ पे सैलरी पास की है। यूज़र ने जब इनपुट दिया है फाइव थाउजेंड, तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होना चाहिए कि जो फॉर्मूला लिखा है इसके हिसाब से फाइव थाउजेंड मल्टीप्लाई होके मेरा आउटपुट आ जाना चाहिए था। लेकिन क्योंकि मैंने यहाँ पे इनपुट के टाइम पे कोई कन्वर्जन नहीं किया है तो इसका मतलब कि मेरा फाइव थाउजेंड क्या है, एक स्ट्रिंग वैल्यू है, तो इसलिए ये फॉर्मूला वर्क नहीं करेगा। तो इसलिए मुझे इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, इस इनपुट को इंटीजर के थ्रू मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा, तभी ये फॉर्मूला वर्क करेगा। कन्वर्जन कैसे होता है मैंने जस्ट अभी आपको एग्जांपल के थ्रू कराया है कि मैं इनपुट स्टेटमेंट से पहले लिख दूँगा इंट और उसको इनपुट स्टेटमेंट को पूरे को ब्रैकेट में डाल दूँगा, ठीक है। ओके, आगे बढ़ने से पहले जो मैंने अभी तक जितना भी डिस्कस किया है, अगर किसी को कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो पूछ लो, उसके बाद ही मैं आगे बढ़ूंगा। कोई डाउट है किसी को? ओके, इनको समझने का बेस्ट तरीका ये होता है कि आप इसको अपने हाथ से टाइप करके रन करोगे तब अच्छे समझ में आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे कुछ और एग्जांपल्स दिखाए गए हैं। जैसे आ, सबसे पहले मैंने क्या किया, देखो मैंने यूज़र से इनपुट लिया एंटर मार्क्स, उसको कन्वर्ट कर लिया इंटीजर में और उसको सेव कर लिया मैंने एक वेरिएबल के अंदर। जब मैंने इसको रन किया तो यूज़र ने इनपुट दिया 100.5, ठीक है, यूज़र ने इनपुट दिया 100.5। ओके, देखो क्या हो रहा है कि यहाँ पे हम लोग जो कन्वर्ट कर रहे हैं, जो यूज़र इनपुट देगा वो मेरा स्ट्रिंग टाइप का होगा और वो उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा। तो वो जब हंड्रेड मेरा स्ट्रिंग टाइप का है हंड्रेड पॉइंट फाइव और जब वो इसको कन्वर्ट कर देगा इंटीजर में तो भी वो हंड्रेड पॉइंट फाइव आएगा। तो हंड्रेड पॉइंट फाइव जो वैल्यू है वो इंटीजर की नहीं होती है, वो मेरी फ्लोट की होती है। तो इसलिए यहाँ पे एरर दिखाएगा। अगर बाय डिफ़ॉल्ट ये हंड्रेड पॉइंट फाइव किसी फ्लोट वाले वेरिएबल के अंदर स्टोर होता, तब तो कन्वर्जन हो जाता इजीली और नम वन के अंदर मेरा हंड्रेड आ जाता, ये पॉइंट वाला पार्ट हट जाता। लेकिन क्योंकि ये कन्वर्जन जो हो रहा है, इंट जो कन्वर्ट कर रहा है, वो एक स्ट्रिंग वैल्यू कन्वर्ट कर रहा है। मतलब जो यूज़र से मैं, यूज़र से जो इनपुट लूँगा, वो मेरा स्ट्रिंग टाइप का होगा और यूज़र ने दिया है हंड्रेड पॉइंट फाइव। तो इंटीजर क्या करेगा, स्ट्रिंग को कन्वर्ट कर देगा इंटीजर में। लेकिन जब वो स्ट्रिंग ही हंड्रेड पॉइंट फाइव है और वो कन्वर्ट हो जाएगी, तब भी वो हंड्रेड पॉइंट फाइव ही रहेगी और इंटीजर जो है वो हंड्रेड पॉइंट फाइव को स्टोर नहीं करता है। तो इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, जैसे मैं आपको इसका एग्जांपल से अच्छे समझ में आएगा आपको कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जैसे मैंने लिया ए इक्वल टू, जैसे कुछ ऐसे देखो कि यूज़र से मैंने लिया था हंड्रेड पॉइंट फाइव, मान लो हंड्रेड पॉइंट फाइव, कि यूज़र ने कुछ ऐसा दिया था, क्योंकि यूज़र स्ट्रिंग में ही पास करता है, ठीक है। मैंने लिखा b equal to int of a, तो इसका मतलब क्या है कि इस स्ट्रिंग वाली वैल्यू को वो इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा, लेकिन इंटीजर में कन्वर्ट करने का मतलब है कि वो सिर्फ इसके कोट्स हटा देगा, लेकिन 100.5 जो है वो एक डेसिमल वैल्यू है, तो वो इसे एरर देगा। जब मैं इसको रन करूंगा तो देखो एरर आएगा। मैं क्या कर सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ कि b इक्वल टू, मैं इसको पहले फ्लोट में कन्वर्ट कर सकता हूँ, फ्लोट a, क्योंकि फ्लोट जो है वो डेसिमल वाली वैल्यू को स्टोर कर सकता है, ठीक है। तो b के अंदर कोई एरर नहीं आया, b के अंदर जो है वो फ्लोट वाली वैल्यू स्टोर हो गई। अब मैं जब c इक्वल टू, अब मैं इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर सकता हूँ, अब मैं b को इंटीजर में जो है वो कन्वर्ट कर लेता हूँ, तो फ्लोट में 100.5 था तो 0.5 हट जाएगा और c के अंदर 100 आ जाएगा, तो यहाँ भी कोई एरर नहीं आया। तो जब मैं इसको प्रिंट करूँगा, प्रिंट c, तो देखो 100 आ गया, वो 0.5 हट गया। जबकि मैं डायरेक्ट कन्वर्जन जो कर रहा था तब वो मेरा एरर दिखा रहा था, ठीक है। क्यों एरर आ रहा था वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। सेम क्या है कि अगर आप जैसे यूज़र ने ये पास किया है कि एंटर योर परसेंटेज, यूज़र से इनपुट लिया है और यूज़र ने ये पास किया है 12.5.6, तो ये तो कोई फ्लोट वैल्यू भी नहीं होती है, फ्लोट वैल्यू में भी एक ही डेसिमल आता है, तो ये तो एक इनवैलिड नंबर है, तो इसलिए ये मेरा एरर शो करेगा, ठीक है।
ये मेरा एक बेसिक सा प्रोग्राम है, जिसमें मैंने यूज़र से पहले एक नंबर इनपुट में लिया है और उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया है। ये सेम प्रोग्राम है जो हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था कि दो यूज़र्स दो नंबर इनपुट में लिए यूज़र से, उनको ऐड किया है और प्रिंट कर दिया। ये सेम प्रोग्राम है जो हमने लास्ट क्लास में किया था। ओके, ये कुछ प्रोग्राम्स हैं आपकी स्क्रीन पे है, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, चाहो तो जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो उसमें आपको दिख जाएगा लास्ट में। बेस्ट तो ये होगा कि स्क्रीनशॉट ले लो सारे। ये प्रोग्राम जो है ये आपको ट्राई करने हैं। आपके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप पे ट्राई करने हैं, फ़ोन है तो फ़ोन पे ट्राई करने हैं। जैसे अगर पहला प्रोग्राम की बात करूँ कि यूज़र से आपको एक लेंथ इनपुट में लेनी है, एक ब्रेड्थ इनपुट में लेनी है और रेक्टेंगल का एरिया करना है कैलकुलेट। मतलब यूज़र आपको लेंथ दे इनपुट में, जब आपका प्रोग्राम रन हो तो उस टाइम पे यूज़र से आप लेंथ मांगो, ब्रेड्थ मांगो, जैसे ही वो दो इनपुट दे दे और आप एंटर मारो और वो मेरा जो है वो रेक्टेंगल का एरिया प्रिंट कर दे, ठीक है। तो इस टाइप से मेरे जितने भी प्रोग्राम्स हैं आपको दिख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, ये सारे के सारे आपको ट्राई करने हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही। ये सारे प्रोग्राम आपको नेक्स्ट क्लास से पहले ट्राई करने हैं और अपनी कॉपी में लिखने हैं सबको ये प्रोग्राम। फिर से बोल दूं, ये सारे प्रोग्राम आपकी कॉपी में भी लिखे होने चाहिए, लेकिन लिखोगे जब जब सबका आउटपुट आपके पास आ रहा हो, सारे प्रोग्राम रन हो रहे हो, ठीक है। कोई डाउट है किसी का तो पूछ लो। चलो ठीक है, ये वीडियो मैं जो है ये डाल दूंगा यूट्यूब पे, अगर कोई डाउट होगा तो इसको एक बार दोबारा देख लेना, क्लियर हो जाएगा। बेस्ट तो ये होगा कि जो प्रोग्राम मैंने दिए हैं सबको ट्राई करो, अच्छे से रन करो, सारे डाउट अपने आप जो है वो क्लियर हो जाएंगे। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।